नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mayank Shekhar, selected candidate in Food Corporation of India batch 2020, और आप सभी दोस्तों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल selection mentor पर, जहां पर हम आप सभी के साथ फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के एमटी यानी मैनेजर के लिए इंटरव्यू की सीरीज़ लेकर आ रहे हैं। और आज हमारा सिक्स्थ वीडियो है। मैंने फिफ्थ वीडियो में कुछ बेसिक फंक्शंस बताए थे डिपोट कैडर के, और आज इन डिटेल बताने वाला हूँ। मैंने बेसिकली आपको छः इंपॉर्टेंट टर्म्स बताए थे, वो छः इंपॉर्टेंट स्टेप्स ही हैं, ठीक है, सीक्वेंस वाइज। पहला लॉट यानी सिंपली माल, अनाज। लॉट आने के बाद फिर उसको स्टैक में अरेंज करके रखना, स्टैक में अरेंज करने के बाद उसका पीवी करवाना, फिजिकल वेरिफिकेशन करवाना, ठीक है। उसके बाद फिजिकल वेरिफिकेशन जब हो गया तो उसको फिर पीडीएस के लिए भेजना, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सप्लाई के लिए भेजना। बट पीडीएस और पीवी के बीच एक स्टेप होता है, एक रूल होता है जिसे हम कहते हैं FIFO, first in first out. यानी जिस क्रॉप ईयर का ग्रेन मेरे पास पहले आया है उसी क्रॉप ईयर के ग्रेन को मैं भेजूंगा। मतलब अगर मेरे पास 18-19 का ग्रेन पड़ा हुआ है, 19-20 क्रॉप ईयर का ग्रेन पड़ा हुआ है, 20-21 क्रॉप ईयर का ग्रेन पड़ा हुआ है, तो मैं पीडीएस में सबसे पहले 18-19 वाले को भेजूंगा, फिर 19-20 वाले को, और फिर 20-21 वाले को। ये नहीं कि पहले मैं 20-21 को भेज दूँ, नहीं, जो पहला क्रॉप ईयर था उसी के ग्रेन को मैं पहले भेजूंगा, ठीक है, और लास्ट क्रॉप ईयर वाले को लास्ट। यही होता है फीफो। फिर पीडीएस में हम लोग वैकिल का इस्तेमाल करवाते हैं FCI में, और वो जो वैकिल होती है उसे FCI टर्म देती है रेक, RAKE, rake. और हर एक रेक का मतलब हुआ हर एक वैकिल, एक कंप्लीट वैकिल होता है, एक कंप्लीट रेक। उस रेक में आप ट्रक का इस्तेमाल कर सकते हो, मालगाड़ी का इस्तेमाल कर सकते हो। तो FCI ज़्यादा डिस्टेंस में करवाने के लिए मालगाड़ी का इस्तेमाल करती है और कम डिस्टेंस में करवाने के लिए ट्रक का इस्तेमाल करती है। बट ये इंपॉर्टेंट है कि मालगाड़ी FCI में मेनली दो तरह की ही इस्तेमाल होती है, या तो 42 बॉक्सेस वाली या तो 58 बॉक्सेस वाली। ये था पुराने वीडियो का बात। आज की वीडियो में इन डिटेल बताते हैं क्या होता है। देखो, डिपोट कैडर, ठीक है, ये बहुत बड़ा कैडर है, बहुत ज़्यादा वर्कलोड होता है। तो FCI का जो अपना डिपोट है उसे हम कहते हैं एफएसडी, यानी जो अपना गोडाउन है उसे कहते हैं फूड स्टोरेज डिपोट। हालांकि central warehousing corporation, state warehousing corporation का भी गोडाउन FCI के अंदर ऑपरेट किया जाता है, बट उसका मेन अपना जो गोडाउन है that is FSD, food storage depot. अब क्या होता है कि इस फूड स्टोरेज डिपोट में, यानी इस गोडाउन में जो अनाज का प्रोक्योरमेंट है, धान, गेहूं, चावल, जो भी आप कहो, वो डायरेक्टली किसानों से नहीं होता, वो एजेंसी से होता है, स्टेट की एजेंसी होती है। जैसे यहाँ पे किसी कैंडिडेट को अगर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में थोड़ा सा भी नॉलेज है तो वो ये जानता होगा कि हर स्टेट में एक एजेंसी होती है, कुछ एजेंसीज होती हैं जो किसानों को इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है उस क्रॉप के लिए। सिमिलरली यहाँ पे प्रोक्योरमेंट का काम एजेंसी करती है, वो एजेंसी किसानों से अनाज को लेती है और ख़रीदती, माने जो लेने का काम करती है वो एमएसपी पे करती है, यानी किसानों को जो पैसा मिलता है वो एकदम एमएसपी पे मिलता है 100%। किसान किसी भी क्वालिटी का ग्रेन दे, कि कोई भी मॉइस्चर कंटेंट हो, कुछ भी हो, उसका क्वालिटी कैसा भी हो, उसको वही एमएसपी मिलेगा जो सरकार ने सोइंग करने के पहले फिक्स कर दिया था। वो सीजन वाइज होता है, रबी सीजन में अलग होता है, खरीफ सीजन में अलग होता है, और हर ईयर 5 रुपया, 2 रुपया, 1 रुपया वो बढ़ता ही रहता है, ठीक है। तो वो एमएसपी पे खरीदती है। फिर प्रोक्योर करने के बाद एजेंसी उसकी मिलिंग करवाती है। जो लोग यहाँ पे एग्रीकल्चर इंजीनियर हैं या एग्रीकल्चर एलाइड सेक्टर से जुड़े हुए हैं उनको ये पता है कि मिलिंग प्रोसेस क्या है। जिनको नहीं पता उनके लिए ये जानना ज़रूरी है। मिलिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें ग्रेन्स के जो आउटर मोस्ट शेल होते हैं, जिसको लोग कहते हैं अरे ये ग्रेन का ये छिलका है, इसको हटाने का काम होता है मिलिंग। लेकिन उस प्रोसेस के दौरान कुछ परसेंटेज ऑफ ग्रेन्स ब्रेक कर जाते हैं, उसकी भी परमिसिबल लिमिट है, उसकी भी एक्सेप्टेबल लिमिट है FCI में, वो मैं बताता हूँ। तो मिलिंग कर लिया, फिर मिलिंग करने के बाद 50-50 केजी का बोरी, यानी जो पैकेजिंग है, यानी जो बैग्स का पैकेजिंग है वो एजेंसी करती है, क्योंकि FCI में 50 केजी से ज़्यादा किसी भी बोरी को एक्सेप्ट नहीं किया जाता। तो 50 केजी का बोरी वो एजेंसी खुद पैकेज करती है, उसकी पैकेजिंग करके फिर FCI को भेजती है। तो जब एजेंसी ने FCI को भेज दिया, ठीक है, तो अब FCI उस एजेंसी को पे करेगी, लेकिन पे करेगी कुछ कुछ फैक्टर्स पे कि एजेंसी जो ग्रेन लेकर आई FCI के पास वो किस क्वालिटी का लाई, कितने परसेंटेज ब्रोकन ग्रेन्स थे, क्या मॉइस्चर कंटेंट था, 50 केजी का क्लेम कर रही है तो भैया 50 केजी है या नहीं है मेरा बोरी असली में, वो मैं देखना चाहता हूँ। ये देखो, FCI ये सोचती है कि हमें क्या पता कि किसान ने किस क्वालिटी का ग्रेन दिया होगा, एजेंसी को नहीं दिया होगा, क्योंकि एजेंसी तो ये क्लेम करती है कि भैया हमने एमएसपी पे दे दिया, ठीक है, एमएसपी पे एकदम खरीद लिया है, लेकिन हो सकता है कि किसान ने अच्छी क्वालिटी का ग्रेन दिया हो लेकिन एजेंसी क्वालिटी ख़राब करके FCI में पहुंचा रही हो। तो अगर क्वालिटी ख़राब मिला FCI को तो FCI के पास ये राइट होता है कि एजेंसी के प्राइस वैल्यू में जो एजेंसी को जो वो कॉस्ट पे करेगी उसमें वो कुछ कटिंग करती है, ठीक है। किस बेसिस पे कटिंग करती है? उसकी क्वालिटी के बेसिस पे। पहला मॉइस्चर कंटेंट देखते हैं क्वालिटी कैडर वाले, माने डिपोट कैडर का ही काम होता है कि इन क्वालिटी कैडर वाले को बुलाया जाए, जो मेरा कैडर है टेक्निकल कैडर, और उनसे चेकिंग करवाया जाए। जो मैंने पीवी बताया था उन सारे फिजिकल वेरिफिकेशन में वही सब काम होता है, उसमें वेट मेजरमेंट भी होता है जो डिपोट वाले करते हैं, बट क्वालिटी चेकिंग उसी पीवी में आता है, ठीक है। और उस पीवी के दौरान क्वालिटी चेकिंग में ये चेक किया जाता है क्या मॉइस्चर कंटेंट है, कितना परसेंटेज मेरा ग्रेन ब्रेक किया या नहीं किया। तो लिमिट क्या क्या है, लिमिट एक्सेप्टेबल जो है ब्रोकन वाला वो 15% है। FCI 15% से ज़्यादा ब्रोकन ग्रेन्स एक्सेप्ट नहीं कर सकती है। तो अगर 15% से ज़्यादा ब्रोकन ग्रेन्स उसको मिला तो FCI उस एजेंसी का पैसा कम करेगी। चावल अगर एजेंसी दे रही है तो मैक्सिमम मॉइस्चर कंटेंट उसके अंदर 15% ही होना चाहिए, ठीक है। अगर 15% से ज़्यादा मॉइस्चर कंटेंट है उस चावल के अंदर तो फिर पैसा कट करेगी FCI. गेहूं में अगर 12 से 13% से ज़्यादा मॉइस्चर कंटेंट हो गया, क्योंकि एक्सेप्टेबल जो है वो 12 से 13% ही मॉइस्चर कंटेंट है, तो अगर उससे ज़्यादा मॉइस्चर कंटेंट हुआ तो FCI फिर उस एजेंसी का पैसा कट करेगी, ठीक है। तो ये कुछ फैक्टर्स होते हैं, देखे जाते हैं। बट एक और रूल भी FCI फॉलो करके चलती है कि एजेंसी अगर मिलिंग करके लाती है तो वो एक्सेप्टेबल है कि 30 से 40% ही लॉस होगा। फॉर एग्जांपल, अगर एजेंसी एक क्विंटल गेहूं या एक क्विंटल चावल का मिलिंग करके FCI को देती है तो FCI ये मान के ही चलती है कि हमें जो लॉस मिलेगा वो ज़्यादा से ज़्यादा 30 टू 40% ही मिलेगा, हम उतना ही एक्सेप्ट करेंगे। यानी अगर एक क्विंटल यानी 100 केजी का मिलिंग कर रही है एजेंसी तो हमें कम से कम 60 या 70 केजी का प्रॉपर ग्रेन्स देगी ही देगी। अगर उससे फिर कम देगी तो फिर पैसा FCI उस एजेंसी के लिए कम कर देगी। ये हो गया। दूसरी बात, डिपोट कैडर वाले क्रॉपिंग सीजन को एक नाम देते हैं, रबी सीजन को आरएमएस का नाम देते हैं, रबी मार्केटिंग सीजन, जिसमें डोमिनेंट क्रॉप होता है गेहूं, ठीक है। और खरीफ को केएमएस, खरीफ मार्केटिंग सीजन, ये नाम देते हैं, और उसमें डोमिनेंट क्रॉप कौन होता है? चावल। तो अब आपसे पूछा जा सकता है कि ठीक है, आपने जैसे बताया कि कुछ एजेंसीज प्रोक्योर करती है अनाज को, तो आप बताओ कुछ एजेंसीज का नाम आप जानते हो कि नहीं। तो इसलिए मेरा ये रिक्वेस्ट है कि जो भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं वो अपने अपने स्टेट के अंदर जो भी एजेंसीज इस तरह का प्रोक्योरमेंट करके, मिलिंग करके, पैकेजिंग करके FCI को अनाज पहुंचाती है, वो अपने स्टेट का 4-5 एजेंसीज का नाम याद ज़रूर करके जाएँ। तो मैं यूपी का ही बता रहा हूँ। यूपी में काफ़ी फेमस है यूपी पीसीएफ, वो पीसीएफ काफ़ी फेमस फूड एजेंसी है जो ऐसा काम करती है। फिर एक वहाँ पर है केकेएम, कर्मचारी कल्याण निगम। फिर उसी तरह यूपी में जो नोएडा है वहाँ पर शायद सेक्टर 61 62 में हेडक्वार्टर है नाफेड का, national agricultural cooperative marketing federation. वो पहले दाल का प्रोक्योरमेंट करती थी, अब चावल, दाल और गेहूँ इन तीनों का प्रोक्योरमेंट करती है, मिलिंग करती है, पैकेजिंग करती है और फिर FCI को भेजती है। बट हर एक स्टेट में, हर एक स्टेट में एक एजेंसी होती है जिसको कहते हैं SFC, स्टेट फूड कॉरपोरेशन, ठीक है। उसी तरह यूपी में एक और एजेंसी है जिसको हम लोग कहते हैं सीनियर मार्केटिंग इंस्पेक्टर, एसएमआई, ठीक है, सीनियर मार्केटिंग इंस्पेक्टर। और बहुत सारे एग्रो एजेंसीज भी होते हैं। तो इन एजेंसीज का नाम आपको याद करके रखना है। अगर मान लिया जाए कि आपके स्टेट के एजेंसी का नाम आपको नहीं पता तो आप किसी भी स्टेट के एजेंसी का नाम आप बोल सकते हो। आप बोल सकते हो कि यस सर, मुझे अपने स्टेट का नहीं पता, बट मैं इस, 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 इस स्टेट के एजेंसीज का नाम मैं जानता हूँ। तो डिपोट कैडर का मेनली इतना ही बेसिक फंक्शन आपको समझना है, बिकॉज अभी आप जॉब नहीं कर रहे हो, अभी आपको जॉब करना है। तो जॉब करने के पहले जितना बेसिक नॉलेज होना चाहिए उतना ही मैं बता रहा हूँ, ठीक है। सो, आने वाले वीडियो में मैं जनरल कैडर के बारे में डिस्कस करूंगा, उसके फंक्शन के बारे में बताऊंगा, ठीक है। सो अभी तक के लिए have a good day and bye.